दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि थंबनेल पर नज़र आ रहा है, आज हम आपसे बात करने वाले हैं UP free tablet smartphone yojana. दोस्त, एक चिट कल से ही वायरल हो रही है, इस चिट के बारे में कितनी सच्चाई है मैं पूरी तरह से आपसे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपना फीडबैक आप अवश्य दिया करें कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है। ठीक है, देखिए थंबनेल पर दिख रहा है, क्या 2022 में भी भरा जा रहा है फॉर्म, किसका tablet और smartphone का, जो कि इस चिट में आपके सामने नज़र आ रहा है। आगे एकदम ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आ रही, इस कटिंग में कितनी है सच्चाई, बिल्कुल मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। देखिए, पहले मैं चिट के बारे में बात करता हूं, उसके बाद इस चिट की कितनी सच्चाई है पूरी तरह से मैं बात करूंगा आपसे। ठीक है, देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ नज़र आ रहा है UP free tablet smartphone yojana 2022। इसमें कहा जा रहा है छात्रों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा UPfree tablet एवं smartphone yojana, आप ये इंग्लिश में लिखा गया, इसके तहत आवेदन करने के लिए डीजी शक्ति पोर्टल को शुरू किया गया है 2022 में। डीजी शक्ति पोर्टल के अनुसार अनुसार डीजी शक्ति पोर्टल के जरिए मुफ्त tablet एवं smartphone yojana के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल की जा सकती है। इसके अलावा पोर्टल के जरिए छात्रों, जरिए छात्र tablet और smartphone के स्पेसिफिकेशन को भी चेक कर सकते हैं। जानकारी के मुताबिक सभी पात्र छात्रों के आंकड़े इस पोर्टल के जरिए सुरक्षित किए जाएंगे। और इसमें आगे नज़र आ रहा है, पात्रता का सत्यापन होने के बाद छात्रों को smartphone और tablet का वितरण कर दिया जाएगा। महाविद्यालयों के जरिए स्टूडेंट के आंकड़े को विश्वविद्यालयों को जारी किया जाएगा और इसके बाद विश्वविद्यालय की ओर से डीजी शक्ति पोर्टल पर इस आंकड़े को फीड किया जाएगा। डीजी शक्ति पोर्टल के जरिए छात्रों को शिक्षण सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। दोस्तों, यह चिट आपके सामने दिख रही है। आगे कहा जा रहा है आंकड़ों को विश्वविद्यालय के जरिए जारी किया जाएगा, उसके बाद विश्वविद्यालय की ओर से जी, डीजी शक्ति पोर्टल पर इस आंकड़े को फीड किया जाएगा। डीजी शक्ति पोर्टल के जरिए छात्रों की शिक्षण सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। छात्र, छात्रों को smartphone और tablet वितरित करने के साथ ही शैक्षणिक और कैरियर संबंधी जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। इस योजना की खास बात यह है कि इस स्कीम का फायदा लेने के लिए छात्र का उत्तर प्रदेश का अस्थायी होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। छात्र को सिर्फ उत्तर प्रदेश के शिक्षण संस्थान में अध्ययनरत होना जरूरी है। तो दोस्त, यहाँ आपके सामने अपडेट नज़र आई। देखिए, अगर हम बात करें, पहले से मैंने एक चीज़ आपको बताया था कि इस जो उत्तर प्रदेश की फ्री tablet और smartphone की योजना है, कहीं भी किसी भी प्रकार का ऑनलाइन नहीं हो रहा था और ना ही हुआ था। ठीक है, अगर देखा जाए आपके संबंधित कॉलेज में जहां आपका एडमिशन हुआ था वहां से ऑनलाइन प्रक्रिया, जो भी प्रक्रिया की गई थी आपके संबंधित कॉलेज से की गई थी।
अब आपके मन में आ रहा होगा जो यह चिट वायरल हो रही है इसमें कितनी है सच्चाई। देखिए, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, जहां तक 2022 का सवाल है तो tablet और smartphone की कोई भी योजना 2022 में ऑनलाइन नहीं हो रही है। यह चिट जो वायरल हो रही है यह पूरी तरह से फर्जी है, इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार की सच्चाई नहीं है। इसलिए एक चीज़ आप जानते होंगे, अगर बात किया जाए ऑनलाइन करने का, तो आप जब Uttar Pradesh free tablet smartphone की योजना जब गूगल पर सर्च करेंगे तो तमाम तरह के लिंक एक्टिवेट होंगे, ठीक है। उस लिंक के जरिए आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं भैया उस लिंक पर आप जाएंगे तो आप फ्रॉड की तरफ जाएंगे। इसलिए कहीं भी किसी भी प्रकार की ऑनलाइन 2022 में नहीं हो रहा है, आप इसके चक्कर में मत रहिएगा। अगर कोई कह रहा है कि आप यहां से ऑनलाइन कर दीजिए तो वह पूरी तरह से निराधार है, जिसका कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। कहीं आपको दिक्कत है, कहीं कन्फ्यूजन्स है तो आप कमेंट कीजिएगा, नेक्स्ट आने वाले वीडियो में उसका समाधान जरूर किया जाएगा। वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks, धन्यवाद।